प्रिय विद्यार्थियों, शत्रु दुर्योधन कृत अपमानों के प्रत्युत्तर रूप में युधिष्ठिर की सहनशीलता के कारण परम व्यथित द्रौपदी प्रस्तुत पद्य में व्यंग्य रूप में पक्षांतर उपस्थित करती हुई कहती है, अथ क्षमामेव निरस्त विक्रमश्चिराय परेषि सुखस्य साधनम्। विहाय लक्ष्मीपतिलक्ष्मकार्मुकं जटाधर संजुहुधीह पावकम। सर्वप्रथम संधि विच्छेद या पदच्छेद करते हैं। क्षमामेव, क्षमाम म हलंत हो जाएगा, ए निकलेगा एव। निरस्त विक्रमश्चिराय, निरस्त विक्रमः प्लस चिराय। प्रथम तो विसर्जनीय से स सूत्र से विसर्ग के स्थान पर स हो जाएगा और तदनंतर स्तोश्चुनाश्चु सूत्र से दंत्य सकार के स्थान पर तालव्य शकार श्चुत्व संधि। जुहुधिह, जुहुधि प्लस इह, अकः सवर्णे दीर्घ सूत्र से दीर्घ संधि। अन्वय अथ निरस्त विक्रमः चिराय क्षमाम एव सुखस्य साधनं पर्येषि। लक्ष्मीपति लक्ष्म कार्मुकं विहाय जटाधर सन इह पावकम जुहुधि। अथ अथ अव्यय पद है, यह विभिन्न अर्थों में प्रयुक्त होता है। अथ अथो संशये स्यातामधिकारे च मंगले विकल्पानंतर प्रश्न कार्त्स्न्यारंभ समुच्चये। यहाँ यह विकल्प अर्थ का वाचक है। अथ और यदि निरस्त विक्रमः, निरस्तः विक्रमः येन स निरस्त विक्रमः। निरस्त यानी त्याग दिया है, छोड़ दिया है, विक्रम विक्रम को, पराक्रम को, शौर्य को, वीर्य को, येन जिसने, वह है निरस्त विक्रमः। पौरुष होते हुए भी उसका अवसरानुकूल उपयोग न करने के कारण परित्यक्त पराक्रम वाले आप आप यानी युधिष्ठिर। निरस्त विक्रमः पराक्रम रहित आप।
क्षमाम एव चिराय चिरकाल तक, दीर्घकाल तक, बहुत समय तक, क्षमाम एव क्षमा को ही, शांति को ही, सहनशीलता को ही, धैर्य को ही, सुखस्य साधनम सुख का साधन, इष्ट प्राप्ति का हेतु, अभीष्ट सिद्धि का उपाय, पर्येषि पर्येषि समझते हो, जानते हो, बूझते हो, पर्येषि यानी अवगच्छसि। पर्येषि क्रिया है परिसर्ग पूर्वक इणगतौ धातु से लट लकार मध्यम पुरुष एक वचन का रूप है पर्येषि। अथ और यदि निरस्त विक्रम पराक्रम रहित होकर चिराय चिरकाल तक क्षमाम एव शांति को ही सुखस्य साधनम सुख का साधन पर्येषि समझते हो। लक्ष्मीपति लक्ष्म कार्मुकम। लक्ष्मीपति लक्ष्म। लक्ष्म्यापति इति लक्ष्मीपति। लक्ष्मी का अर्थ है राजलक्ष्मी। राजलक्ष्मी का पति यानी स्वामी, लक्ष्मीपति। लक्ष्मीपति अर्थात राजा। लक्ष्मीपते लक्ष्म इति लक्ष्मीपति लक्ष्म। लक्ष्मीपति यानी राजा का लक्ष्म। लक्ष्म का अर्थ होता है लक्षण या चिन्ह। लक्ष्मीपति लक्ष्म का अर्थ होता है राज चिन्ह। लक्ष्मीपति लक्ष्मी यहाँ पर कार्मुक के विशेषण के रूप में आया है। कार्मुक यानी धनुष। लक्ष्मीपति लक्ष्म कार्मुकम राज चिन्ह धनुष को विहाय छोड़कर जटाधर सन, जटाधर जटाधारी तपस्वी तापस सन सन अस धातु से क्षत्रिय प्रत्यय होकर पुल्लिंग प्रथमा एक वचन में सन बनता है। सन का अर्थ होता है होकर, होता हुआ। जटाधर सन जटाधारी होकर या तपस्वी बनकर यह यहाँ पर इस द्वैत नामक तपोवन में पावकम जुहुधि, पावकम पुनातीति पावकः, जो पवित्र करता है, पवित्र बनाता है, वह है पावक। पावक यानी अग्नि। अग्नि को जुहुधि जुहुधि हवन करो, हव्य सामग्री से तृप्त करो। जुहुधि क्रियापद है, हवन करने के अर्थ में प्रयुक्त। हु धातु से लोट लकार मध्यम पुरुष एक वचन में जुहुधि बनता है। पावकम जुहुधि, अग्नि में हवन करो, यज्ञादि करो। एक बार फिर से अर्थ करते हैं। अथ और यदि निरस्त विक्रम पराक्रम रहित होकर चिराय चिरकाल तक, दीर्घकाल तक क्षमाम एव शांति को ही सुखस्य साधनम सुख का साधन पर्येषि समझते हो तो लक्ष्मीपति लक्ष्म कार्मुकम विहाय, लक्ष्मीपति लक्ष्म राज चिन्ह कार्मुकम धनुष को विहाय छोड़कर जटाधर सन जटाधारी होकर यह इस द्वैतवन में पावकम जुहुधि, पावकम अग्नि में जुहुधि हवन करो। यहाँ मनस्विनी द्रौपदी युद्ध के लिए प्रेरित करती हुई व्यंग्य रूप में महाराज युधिष्ठिर से कहती है कि यदि आप दुर्योधन आदि शत्रुओं के प्रतिकार हेतु तेजस्विता को स्वीकार नहीं करते और मुनिवृत्ति से जीवन निर्वाह करना चाहते हैं तो वीरजनों का चिन्ह रूप जो धनुष आपने धारण किया हुआ है उसे त्याग दीजिए और उसके स्थान पर मुनि जनोचित जटाओं को सिर पर धारण करते हुए अग्नि में हवन कीजिए, क्योंकि विरक्त व्यक्ति को राज चिन्ह धनुष से क्या प्रयोजन। तापस जन अहिंसा निष्ठ होते हैं। जटा भी तापस जटाभिस्तापस इस रूप में जटाएँ ही तपस्वीपन का द्योतक है, कार्मुक नहीं। धनुष तो पराक्रमनिष्ठ वीर पुरुषों का परिचायक माना जाता है। यहाँ पर महाकवि भारवि कर्मयोग के दार्शनिक सिद्धांत का उपदेश देते हैं और संन्यास अर्थात शांति के सिद्धांत का उन्मूलन करते हुए दिखाई देते हैं। यहाँ अनेक वर्णों की आवृत्ति होने से अनुप्रास अलंकार का प्रयोग हुआ है, जिसका लक्षण है वर्ण साम्यम अनुप्रास। और लक्ष्मीपति लक्ष्म इस स्थान पर छेकानुप्रास का भी प्रयोग है। प्रस्तुत पद्य वंशस्थ छंद में निर्मित है, जिसका लक्षण है जतौ तु वंशस्थ मुदीरितम जरौ। इति शुभम।